क्या मणिपुर आज शांत हो चुका है? क्या दंगाई आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं? Internet सेवाएं क्यों बंद करना पड़ा? नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू। लगातार हम देख पा रहे हैं पिछले एक साल से मणिपुर में जिस तरीके से हिंसक झड़प हो रही है, उसके बाद से अब हालात सितंबर के पहले हफ्ता से बहुत ज्यादा बेकाबू हो चले हैं। हाल ही में कल ही महिलाओं ने और छात्रों ने मिलकर प्रदर्शन किया और इस विरोध प्रदर्शन के चलते डीजीपी साथ ही मणिपुर सरकार के जो सुरक्षा सलाहकार हैं उन्हें हटाने की मांग की जा रही थी और उसके चलते राजभवन का घेराव करने के लिए प्रदर्शनकारी आगे बढ़े और इसी बीच में प्रदर्शनकारियों को पुलिस ने रोकने की कोशिश की, बैरिकेडिंग तोड़कर आगे बढ़ने की कोशिश की गई प्रदर्शनकारियों के द्वारा, जिन्हें रोकने के लिए आंसू गैस के गो-, गोले छोड़ने पड़े और यहाँ पर, अ, डन-, हल्का बल का प्रयोग भी करना पड़ा। लेकिन देखते ही देखते जब छात्रों ने भी पुलिस पर हमला शुरू कर दिया, जवानों पर हमला शुरू कर दिया, इसके बाद कार्रवाई तेज की गई और इन्हें खदेड़ने के लिए लाठी डंडों का इस्तेमाल करना पड़ा, जिसमें पांच छात्र गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। प्रदर्शनकारियों की मौत हुई है और इस मौत के बाद से जो हालात हैं वो बहुत ज्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं। अब देखा यह जा रहा है कि मणिपुर में अगले पांच दिनों तक Internet सेवाएं पूरी तरीके से बंद कर दी गई हैं। Internet सेवाएं बंद करने का कारण क्या है वो आपको बता दें। दरअसल Internet सेवाएं बंद करने के पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि जब भी कोई दंगा होता है, प्रदर्शनकारी किसी भी तरीके की घटना को अंजाम देते हैं, उसके बाद से ये बहुत तेजी से लोगों तक पहुंचता है, सर्कुलेट होता है और उसके बाद अलग-अलग क्षेत्रों में भी दंगाई इस तरीके से उपद्रव करने लगते हैं। और ऐसे ही दंगों को रोकने के लिए लोगों तक ऐसी जानकारी ज्यादा ना पहुंच पाए, इस वजह से यहाँ पर Internet सेवाएं बंद कर दी गई हैं, ताकि जो मैसेजेस जो दो, अ, समुदाय आपस में भिड़ रहे हैं ये एक दूसरे तक ना पहुंच पाए और झड़प आगे ना हो। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 3 मई 2023 में जब, अ, विशेष समुदाय का प्रदर्शन हो रहा था और इस प्रदर्शन के दौरान, अ, लगातार उपद्रव हुआ, हंगामा हुआ और ये झड़प इतनी ज़्यादा बढ़ गई, हिंसा इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि आज तक मणिपुर आग में जल रहा है। आपने देखा है जिस तरीके से दो समुदाय, मैतेई और kuki, ये दो समुदायों की आपस की लड़ाई अब ये उग्र रूप लेती जा रही है। जैसा पहले भी हमने बताया है कि जो kuki समाज है वो पहाड़ों में रहता है, जो मैतेई है ये घाटियों में रहती हैं और इन दोनों ही तरफ से फायरिंग लगातार की जा रही है और अपने अपने, अ, जगह को लेकर, अपने वजूद के लेकर इन दोनों के बीच में जिस तरीके से हिंसक झड़प लगातार हो रही है, माने कि पूरा मणिपुर एक, अ, तरीके से दो भागों में बढ़ चुका है। और देखा ये जा रहा है कि लगातार फायरिंग हो रही है। एक महिला को हमने हाल ही में सुना है जिसका ये कहना है कि एक तरफ से फायरिंग होती है और अगर यहाँ से फायरिंग नहीं होगी तो यहाँ पर कोई बचेगा ही नहीं। यहाँ पर मणिपुर में लोगों ने बंकर बना लिए हैं, हमला करते हैं और हमला करने के बाद बंकरों में जाकर छुप जाते हैं। एक बहुत चौंकाने वाली बात यह भी निकलकर सामने आई है कि मणिपुर में जिन हथियारों का इस्तेमाल यहाँ पर, अ, ये दोनों ही समुदाय के लोग कर रहे हैं, जो प्रदर्शनकारी जो, अ, कर रहे हैं, अ, उन हथियारों का इस्तेमाल युद्ध में ज्यादातर सेना के जवान करते हैं, लेकिन इनके पास ही हथियार कैसे पहुंचे ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। हालात इतने ज्यादा बेकाबू हो गए हैं कि सेना को संभाल पाना भी एक बहुत बड़ी चुनौती बन चुका है और यही कारण है कि अब शांति व्यवस्था बनाने के लिए यहाँ पर Internet सेवाओं को बंद कर दिया गया है। दूसरी बड़ी जानकारी ये भी है कि दो विशेष समुदाय की लड़ाई में जो आम जनजीवन है वो बुरी तरीके से प्रभावित हो रहा है। शिक्षा व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था, तमाम चीजें चरमराती हुई नजर आ रही हैं और इस वक्त मणिपुर में सरकार के जो आला अधिकारी हैं उनके लिए बहुत बड़ी परेशानी खड़ी हो गई है। जो सेना के जवान हैं, एंटी ड्रोन सिस्टम का सहारा लिया जा रहा है ताकि आसपास के इलाकों में नजर बनाई जा सके। दरअसल घाटी और पहाड़ों के बीच ये जो झड़प हो रही है, इनको काबू कर पाना इसलिए भी बड़ी चुनौती है क्योंकि जैसे ही हमला होता है उसके बाद तुरंत ही अपने बंकरों में जाकर छुप जाते हैं। एक छोटा सा इलाका इस वक्त ऐसे सुलग रहा है मानिए कि कोई बहुत बड़ी लड़ाई चल रही हो और ये वाकई में दो विशेष समुदाय की लड़ाई में, kuki और मैतेई की लड़ाई में पूरा मणिपुर इस वक्त आग के आगोश में समाया हुआ है। अब दो जो जातियां हैं kuki और मैतेई, दरअसल इनमें जो संख्या बल है वो तो हमने आपको बताया कि मैतेई की ज़्यादा है, kuki समाज की कम है और इसके चलते दोनों में जो क्षेत्रवाद है इसको लेकर भी, जातिवाद को लेकर भी, आरक्षण को लेकर भी, तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर दोनों पक्षों के बीच में लगातार झड़प होती आ रही है। देखिए कि 3 मई 2023 को अनुसूचित मैतेई समुदाय की अनुसूचित जनजाति के दर्जे की मांग के विरोध के चलते जब आदिवासी एकजुटता मार्च की निकाला गया, इसके बाद झड़प हुई और दो समुदाय आपस में बढ़ गए हैं और इसके बाद से ये झड़प हो रही है। फिलहाल Internet सेवाएं बंद कर दी गई हैं और इसमें प्रदर्शनकारी जो हैं वो बुरी तरीके से जख्मी हुए हैं। अभी तक 200 से ज्यादा लोगों की मौत इस मणिपुर की हिंसा के चलते हो चुकी है और न जाने अभी आगे कितने लोगों की मौत हो सकती है क्योंकि गंभीर हालत में कई लोग हॉस्पिटल में एडमिट हैं और इस वक्त मणिपुर में हिंसा की आग भड़की हुई है। देखना यह है कि आने वाले समय में यहाँ पर सुरक्षा एजेंसियां किस तरीके से मोर्चा संभाल पाती हैं, कैसे मणिपुर को शांत किया जा सकता है, क्योंकि पिछले 16 महीने से ये लगातार आग में जल रहा है। अब लोगों को इंतजार है कि कब ये लड़ाई खत्म होगी और कब लोग राहत की सांस लेंगे, अपने घरों से बाहर निकल पाएंगे, क्योंकि महिलाओं को आपने सुना, उनका कहना है कि हम तो घर से बाहर निकलकर बैठ भी नहीं पाते हैं, डर लगा रहता है कि कब कोई हमला ना हो जाए उनके ऊपर। और इसमें सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो महिलाओं का और मासूम बच्चों का होता है, क्योंकि जो पुरुष हैं वो लड़ाई करने चले जाते हैं, कई दिनों तक घर नहीं लौट पाते हैं और उनको यही नहीं पता होता है कि 3-4 दिन तक कि उनके घर का जो पुरुष गया हुआ है लड़ाई लड़ने के लिए, क्या वो वापस आएगा या नहीं आएगा, या तो उसकी मौत तो नहीं हो गई है, क्या वो जख्मी नहीं हो गया है। ऐसे तमाम अटकलों के बीच में लोग अपना जीवन यापन इस वक्त बिता रहे हैं और ये वाकई में एक बहुत चिंता का विषय बन चुका है कि मणिपुर में जो हिंसा की आग है ये कब शांत होगी, कब ठंडी होगी। लेकिन फिलहाल अभी जो हालात हैं बेकाबू हो चले हैं। यहाँ पर आरपीएफ और साथ ही सेना के जवानों ने मोर्चा संभाला हुआ है। देखना यह है कि कब तक ये परिस्थितियों से निजात मिल पाती है। बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए News18। नमस्कार।